राजधानी श्रिम्ला में बुद्वार को मुस्लिम समुदाय मोहरम के मौके पर इमाम हुसेन की शहादत को याद करते वे जुलूस निकाला गया मोहरम के मौके पर कृष्णा नगर के इमाम बाड़े से ताजिया के साथ बालुगंज बैरियर तक जुलूस निकाला पर ताजिया उठा हाथों में अलम थामे जुलूस सरकुलर रोड गुरद्वारा और पुराने बस सड़े होते पे बालुगंज बैरियर तक मिकला। मुहर्म के मौके पर शिया समुदाई ने मुहम्मद हुसैन की शहादत का मातम मनाया। जुलूस में बुजर्ग महिलाएं, बच्चे और भारी संख्या में युवाज शामिल रहे। इसलाम कैलेंडर में ये दिन बेहद एहम माना गया है क्यूंकि इसे दिन हजरत इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। इसलाम धर्म के संस्थापक हजरत मुहम्मद साहब के छोटे नवासे हजरत इमाम हुसैन ने कर्बला में अपने बहत्तर साथियों के साथ शहादत दी थी। और उनकी शहादत को शिया समुदाय याद करता है। महरम का उदेशे यही है कि हमारा स्टेंड हमेशा से इंजस्टिस और हमेशा से इंसाप के लिए रहा है। और आज से 14 साल पहले जो इमाम हुसैन ने कुर्बानी दी है वो भी इस लिए दी थी ताकि इनसानियत बाकि रहे। ताकि इनसानियत जिन्दा रहे और इसी वज़ा से आप हिंदोस्तान के जितने भी लोग हैं वो जानते हैं क्योंकि ओफिशल चुटी रहती है आज के दिन तो ओफिशल चुटी का मतलब यह है कि हंदोस्तान में इसका एक मरतबा है एक मकाम है और एक खास लोग हैं शिया क जिन्दा है हर उस इनसान के लिए गए और जो बैटल और पर ज कर बार है वो हर इसान के लिए मैसिज और एक सबक देती है कि कभी भी जल्म और अत्याचार के बाद यो ना है और हमेशा उसके मुकाबल में खड़े रहेना है चाहे आप Süe अपना सर क्यों ना कटाने पड़ तब भी आपको कभी भी अत्यचार को कबोल नہी करने है उसको एकसेप्ट नहीं करना है जी यह यहां से कृष्णन नगर जिसको लद्दापी महले कियते हैं लद्दापी महले से यह बेरियर तक जाएगा बालू गंज बेरियर तक एक महाँ पर जाकर खत्म होता है और तक्रिबान 6-7 किलोमेटर दूर का यहां से सफर रहता है और यह खास कर दस मुहरम को यहां से हमले कर जाते हैं जी शिया लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं भाग लेते हैं आपको बता दे कि आज से 1400 साल पहले करबला के मैदान में मुहम्मद हुसेन ने इंसानियत की खाते शहादत दी थी उनकी शहादत को याद करते हुए आज के दिन शिया समूदाय जलूस निकालता है और साथ ही जल्म और अग्दाचार के खिलाफ कभी सर ना चुकाने का भी संदेश दिया है पंजाब केस्ट्री टीवी के लिए शिमला से अली की रिपोर्ट